नमस्कार दोस्तों, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम Wien Bridge Oscillators के बारे में इन डिटेल एक्सप्लेन करेंगे। तो जो सबसे पहले इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये कि ये ऑसिलेटर्स आपके ऑडियो फ्रीक्वेंसीज़ के सिग्नल्स आपके आउटपुट पे जनरेट करते हैं। ऑडियो फ्रीक्वेंसी रेंज होती है 20 हर्ट्ज से लेके 20 किलो हर्ट्ज। दूसरा जो एक यूनिक एस्पेक्ट है इसका Wien Bridge Oscillator का, इसमें आपके दो एम्पलीफायर का यूज़ किया जाता है। रीज़न क्या है दोस्तों, दो एम्पलीफायर आपके कैस्केड में कनेक्ट होते हैं, जिसको मैं मल्टी स्टेज एम्पलीफायर भी कह सकता हूँ। ऐसा हम इसलिए करते हैं क्योंकि आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर्स का जो आउटपुट था वो काफ़ी स्मॉल था, क्योंकि वहाँ पे कॉमन अमीटर कॉन्फ़िगरेशन का वोल्टेज गेन बहुत ज़्यादा नहीं होता था, तो जो आउटपुट सिग्नल थे उनकी स्ट्रेंथ कम थी। तो उस ड्रॉबैक्स को दूर करने के लिए Wien Bridge Oscillators में दो एम्पलीफायर कैस्केड में कनेक्ट होते हैं, ताकि जो आउटपुट सिग्नल है उसकी स्ट्रेंथ काफ़ी अप्रोप्रिएट हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो आपका फीडबैक नेटवर्क है वो फीडबैक नेटवर्क को हम लीड लैग नेटवर्क भी कहते हैं। यानी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी से बड़ी फ्रीक्वेंसी अगर आएगी तो हो सकता है वो लैगिंग नेचर इंट्रोड्यूस करे। अगर एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी फीडबैक नेटवर्क में जाएगी तो हो सकता है वो उन सिग्नल्स को फेज़ इंट्रोड्यूस करे, यानी उसका नेचर लीडिंग करे। तो इसका यहाँ एक्सप्लेन करते हैं। मान लीजिए जो Wien Bridge Oscillator है वो एक फ्रीक्वेंसी को जनरेट करता है, वो फ्रीक्वेंसी एफ नॉट है। इस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के सिग्नल जब फीडबैक नेटवर्क में जाएंगे तो वो सिग्नल्स में कोई भी फेज़ इंट्रोडक्शन नहीं होता है। रिमेंबर, जो भी हमारा फीडबैक नेटवर्क होगा, फीडबैक नेटवर्क में कोई फेज़ इंट्रोड्यूस नहीं होता है। इसका मतलब कंप्लीट अगर मैं लूप की बात करूंगा तो मेरा टोटल फेज़ कितना होना चाहिए, 360 या आपका 0 डिग्री। तो जो एम्पलीफायर 1 है उसमें 180 डिग्री का फेज शिफ्ट होगा, तो वही सिग्नल आपके एम्पलीफायर 2 में जाएंगे तो फर्दर 180 डिग्री का फेज शिफ्ट यहाँ हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ जो सिग्नल है वो सिग्नल आपका साइनोसोडल मान लीजिए कुछ ऐसा है, तो यहाँ पे उस सिग्नल का शेप जस्ट रिवर्स हो जाएगा because of 180 phase. Next इसमें फिर से 180 इंट्रोड्यूस करेंगे तो यहाँ आउटपुट बिल्कुल सेम फेज हो जाएगा जो आपका ये सिग्नल था। यानी अब ये सिग्नल फीडबैक नेटवर्क में जाएगा, ये आपका इनपुट सिग्नल यहाँ पे फीडबैक नेटवर्क में गया तो फीडबैक नेटवर्क का आउटपुट भी बिल्कुल सेम फेज में होगा, यानी फीडबैक नेटवर्क में कोई भी फेज आपका इंट्रोड्यूस नहीं होता है।
नो फेज इंट्रोडक्शन का मतलब फीडबैक का जो नेट, फीडबैक नेटवर्क का इनपुट साइनोसोडल इस फेज में है तो सेम फेज में आपका आउटपुट होगा, और फीडबैक नेटवर्क का जो आउटपुट है बच्चों वो आपका वी एफ होता है और फीडबैक नेटवर्क का जो इनपुट है वो हमारा वी नॉट होता है। अब अगर मान लीजिए इस फ्रीक्वेंसी से बड़ी फ्रीक्वेंसीज का कोई सिग्नल आया, उस फीडबैक नेटवर्क में चला गया, तो if frequency greater than F naught, तो वहाँ पे आपका जो फीडबैक नेटवर्क है वो फेज लैगिंग इंट्रोड्यूस करेगा। फेज लैगिंग मतलब सिग्नल आपके लेट हो जाएंगे, डिले हो जाएंगे। जैसे ये उसका कोई इनपुट सिग्नल था और अगर ये फीडबैक नेटवर्क से पास होगा, इस सिग्नल की फ्रीक्वेंसी एफ नॉट से ज़्यादा है, ठीक है, तो ये क्या होगा, यहाँ कुछ ऐसे सिग्नल आपके मिल जाएंगे, यानी सिग्नल्स में थोड़ा-थोड़ा डिस्टोर्शन स्टार्ट हो जाएगा। फेज लैग कैसे है? लैग मतलब होना लेट हो जाना, सिग्नल का डिले हो जाना। यहाँ देखिए सिग्नल की स्ट्रेंथ ज़ीरो यहाँ थी, यहाँ सिग्नल की स्ट्रेंथ यहाँ पे है, तो यहाँ से यहाँ तक कुछ टाइम तो लगेगा सिग्नल को ट्रैवल करने में, तो इसका मतलब ये आपका सिग्नल डिले हो चुका है, उसे कहते हैं phase lagging. Next important point है, अगर आपकी फ्रीक्वेंसी एफ नॉट फ्रीक्वेंसी से छोटी आए और वो सिग्नल आपके फीडबैक नेटवर्क के इनपुट में जाए, तो उन सभी सिग्नल्स में feedback network phase lead introduce कर देता है, यानी उन सिग्नल को एडवांस बना देता है। यहाँ देखिए जीरो लेवल यहाँ पे अवेलेबल था, ये इनपुट है फीडबैक नेटवर्क का और ये आपका आउटपुट है। यहाँ जीरो लेवल कहाँ है, यहाँ पे है। मान लीजिए नेक्स्ट जीरो लेवल आपका यहाँ मिलता है, इन दोनों के बीच में वन सेकेंड का गैप है, तो यहाँ पे डेफिनेटली इन दोनों के बीच का वन सेकेंड है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक तो वन सेकेंड से कम होगा, यानी सिग्नल आपका एडवांस हो जाएगा, उसे कहते हैं फेज लीड। तो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे कोई फेज़ का इंट्रोडक्शन नहीं होता। अगर उस फ्रीक्वेंसी से बड़ी फ्रीक्वेंसी आई तो फेज़ लैग होगा, अगर फ्रीक्वेंसी छोटी आई तो फेज़ लीड होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि इसके जो फीडबैक नेटवर्क है उसमें भी हम आर और सी का कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं और ये भी आपके ऑडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर ही होते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ओवरऑल जो आपका गेन है वो बहुत ज़्यादा होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि अब की बार एक एम्पलीफायर नहीं है, दो एम्पलीफायर का यूज़ करते हैं, दोनों एम्पलीफायर कैस्केड में कनेक्ट होंगे, मल्टी स्टेज एम्पलीफायर हैं जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा गेन होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रोवाइड वेरिएबल फ्रीक्वेंसी रेंज, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपने अगर पिछला वीडियो देखा हो तो आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर की डिसएडवांटेज थी कि वो एक फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी ही प्रोवाइड करता था, लेकिन यहाँ पे जो आउटपुट फ्रीक्वेंसीज है उसको हम चेंज भी कर सकते हैं with help of this capacitors. जितने भी कैपेसिटर्स यहाँ यूज़ होंगे वो आपके उनको ट्यून कर सकते हैं हम, उनको हम गैंग कैपेसिटर भी कहते हैं, जिसकी वैल्यू को चेंज किया जा सके।
नेक्स्ट जो पॉइंट है वो ये कि ये जो Circuit है कंपेरेटिवली ये आपका कॉम्प्लेक्स होता है और इसमें जो ब्रिज बनता है उसे हमें हमेशा बैलेंस करना होता है। जब आपका ब्रिज बैलेंस होगा तभी आपको एफ नॉट एक स्टेबल फ्रीक्वेंसी आउटपुट पे मिलेगी। तो ये तो था कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स। अब हम इसके सर्किट्स की बात कर लेते हैं। ब्लॉक डायग्राम ऑलरेडी मैंने समझा दिया है। अब बात करते हैं सर्किट्स की। तो सर्किट्स में क्या होगा, ये आपका पहला ट्रांजिस्टर है जो एम्पलीफायर बनाता है, ये बेटे आपका दूसरा ट्रांजिस्टर्स है जो दूसरा एम्पलीफायर बनाता है। इतना सा सेक्शन आपका एम्पलीफायर वन है, ये जो सेक्शन है ये एम्पलीफायर टू है। दोनों आपके आरसी कपलिंग्स कैस्केडेडली कनेक्ट हैं। तो ये आपका जो है वो फीडबैक नेटवर्क है। इसमें एक जो आर्म है वो आर और सी का सीरीज़ कॉम्बिनेशन, दूसरी आर्म है आर और सी का पैरेलल कॉम्बिनेशन। यहाँ आपका ग्राउंड है। R three R four voltage divider का काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका वी नोट है, ये जो वी नोट है ये फीडबैक का इनपुट जाएगा, तो इस सर्किटरीज में ये आपका इनपुट नोड है तो ये यहाँ चला जाएगा, राइट। और जो आउटपुट है, फीडबैक का आउटपुट वी एफ होता है। वी एफ क्या होगा, इस पॉइंट से लेके ग्राउंड तक के बीच का जो पोटेंशियल है, यानी आर टू सी टू का पैरेलल कॉम्बिनेशन से इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल है वो वी एफ है, तो इसको हम यहाँ भेज देते हैं, ये आपका यहाँ चला जाएगा, राइट। अब बच गया ये क्यू वन का अमीटर, इसको हम कहाँ भेजेंगे, ये जो आपका पोटेंशियल डिवाइडर अरेंजमेंट है आर थ्री और आर फोर, यहाँ इसको हम इन दोनों के बीच में रख देंगे ताकि आर फोर के अक्रॉस एक प्रॉपर पोटेंशियल मेंटेन रहे, वही पोटेंशियल आपका यहाँ जुड़ जाए। लेकिन Q1 इस तरीके से पोटेंशियल कनेक्ट हो कि Q1 आपका एक्टिव रीजन में रहे और एम्पलीफायर की तरह काम करता रहे, ठीक है। तो इस टाइप से ये पूरा आपका Circuit है। इसमें भी आपका आरसी कॉम्बिनेशन है। एक पर्टिकुलर स्टेबल फ्रीक्वेंसी तब जनरेट होगी जब आपका ये जो ब्रिज है वो बैलेंस हो जाए। ब्रिज बैलेंस होने का क्या मतलब है कि अगर इस पॉइंट के और इस ग्राउंड के बीच में अगर हम कोई भी गैल्वेनोमीटर या अमीटर लगा दें और उस अमीटर में जो करंट है उसकी वैल्यू ज़ीरो हो तो हम कहेंगे ये हमारा ब्रिज बैलेंस है और बैलेंस कंडीशन पे ही हमें एक स्टेबल फ्रीक्वेंसी आउटपुट पे मिलती है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों इसका जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है उसकी डेरिवेशंस आपके सामने रखेंगे, सो that आपको ये पता लग जाए कि जो एफ नॉट फ्रीक्वेंसी है उसका एक्सप्रेशन क्या रहता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर दोस्तों मेरे लेक्चर आपको पसंद आते हैं तो एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.